अच्छी चीज़ है उससे ही शुरुआत करते हैं। निफ्टी बैंक 200 पॉइंट ऊपर है, सुबह से लेकर अब तक सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस यहीं आता दिखाई दिया है। क्या वाकई में ये लीडरशिप लेने की पोजीशन में है? क्या संकेत है सर?
देखो पोजीशन में है या नहीं ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन लेगा तो यही लेगा, ये बात पक्की है कि लीडरशिप अगर लेनी है तो ये अगर Bank Nifty ये सोचे कि मैं बाद में बढ़ूंगा पहले निफ्टी बढ़ जाए, तो ये इसकी गलतफहमी है।
अच्छा, ओके, अच्छा,
पहले Bank Nifty को ही बढ़ना पड़ेगा, निफ्टी बाद में बढ़ेगा।
ओके, क्यों?
पूछे क्यों? दो रीज़न है। Bank Nifty हमेशा हाई बीटा है, ठीक है, पहली चीज़।
हाँ,
दूसरी चीज़, ओवरऑल रिजल्ट सीजन में जैसी भी परफॉर्मेंस जिस सेक्टर की रही है, बैंकिंग शेयरों की परफॉर्मेंस उतनी ख़राब नहीं रही, तो फंडामेंटल ये बेहतर है।
एग्जैक्टली,
तीसरा, करेक्शन इसमें भी इतना ही हो चुका है जितना निफ्टी में हुआ, दस परसेंट निफ्टी घटा है, दस परसेंट Bank Nifty भी घटा है, ठीक है। चौथा, Bank Nifty घटने में भी पीछे था क्योंकि मजबूती है, बढ़ने में भी आगे रह सकता है क्योंकि मजबूती या कम कमजोरी है। तो तीन चार कारण है कि Bank Nifty पहले लीडरशिप ले सकता है, और ये लीडरशिप अगर भले आपको लग रहा हो कि ले रहा है नहीं ले रहा पता नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से लेना शुरू कर चुका है।
अच्छा, हाँ,
आज नहीं, पिछले गुरुवार से।
अच्छा,
पिछले गुरुवार को आप देखिए Bank Nifty हरे निशान में बंद हुआ था, इक्यानवे पॉइंट्स Bank Nifty बंद हुआ था।
करेक्ट,
आज सुबह से एक शुरुआत का वो एक हल्का सा डिप देखिए, लाल निशान में थोड़ा सा दिख रहा है, इतना सा, इतना सा, वो छोड़ दो तो पूरे दिन भर ग्रीन में रहा है।
हाँ,
सो Bank Nifty कमज़ोर नहीं होना चाहता। अब सपोर्ट उतना मिल नहीं रहा निफ्टी से, अदरवाइज Bank Nifty और मजबूत हो सकता। सो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको तेजी की तरफ लीडरशिप Bank Nifty से आएगी। अब प्रॉब्लम क्या है, ये तो Bank Nifty की मजबूती है, लेकिन Bank Nifty को तो अगर रेस निफ्टी से लगानी है तो इसके आगे बढ़ने और जीतने के और चांस क्यों बढ़ जाते हैं, वो दूसरा कारण है। इसकी मजबूती तो है ही है, निफ्टी की कमजोरी भी है। तो निफ्टी कैसा हो गया कि निफ्टी में ना बाल्टी में मेंढक होता है ना, वो एक बार निकलने की कोशिश करता दूसरा खींच के नीचे वो खींच, वैसा हाल है। सो निफ्टी कोशिश भी करे, किसी दिन कोशिश करके मेटल ने आज अच्छा, आप कल नया देखो इस वीकेंड पे कोई कह नहीं सकता था कि तीन परसेंट मेटल इंडेक्स ऊपर हो जाएगा, है ना।
एग्जैक्टली, हाँ,
आज मेटल ने खींच दिया। ऑटो देखो, हीरो मोटो के नंबर के बाद चल पड़ा, लेकिन है ना इसकी टांग खींचने के लिए IT आज कोई कोई ये ऑयल एंड गैस आ गया, कोई न कोई आ ही जाता है।
IT था,
तो निफ्टी की टांग खींचने के लिए लोग बहुत हैं। ये इंडेक्स में इंडेक्स मैनेजमेंट है ना, लोगों को लगता है तेजी में ही होता है, इंडेक्स मैनेजमेंट मंदी में भी होता है।
कोर्स,
आज मार्केट बढ़ना भी चाहता है लेकिन इंडेक्स बढ़ने नहीं दे रहा, मूड ठीक नहीं होने दे रहा है। जब कई बार होता है ना कि तेजी में आपको लगता है कि इंडेक्स घटना चाहता है, लेकिन एक सेक्टर को पकड़ के खींच दिया, इसने पकड़ रखा है इसलिए मार्केट घटता नहीं। कई बार बोलते ना, अरे यार वो तो घट जाता था लेकिन आज IT ने बचा लिया, वो घट जाता आज फार्मा ने बचा लिया, आज ऑटो ने बचा लिया, आज बैंक ने बचा लिया। सेम यही हाल है, आज बढ़ जाता लेकिन आज इन्होंने गिरा दिया। तो ये मंदी में भी इंडेक्स मैनेजमेंट है। लेकिन अब इन दोनों के बीच में आपको क्या देखना है, आपको देखना है ब्रॉडर मार्केट। ब्रॉडर मार्केट अभी भी बहुत मजबूत है। निचले स्तर से शानदार recovery mid cap small cap शेयरों में अच्छा टाइम बिताने के बाद हुई है, यानी कि जिनको बेचना था, सप्लाई देनी थी, वो दे चुके हैं, उसके बाद आए। आज मिड कैप इंडेक्स पौने दो सौ, दो सौ पॉइंट ऊपर है, इसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है। क्यों है समझिए, मिड कैप इंडेक्स की वैल्यू इसलिए ज़्यादा कि कोई अगर आपके M G L, I G L जैसे शेयर इतने ज़्यादा घटे हुए हों, उसके बावजूद मिड कैप इंडेक्स मजबूत है तो बहुत बड़ी बात है ये, बहुत बड़ी बात है। आ, क्योंकि ये निफ्टी का हिस्सा नहीं है, ये मिड कैप इंडेक्स के हिस्से हैं, उनके कंपोनेंट है।
करेक्ट।
उसके बावजूद अगर ये ये कमज़ोर नहीं होता तो सोचो मिड कैप इंडेक्स में आग लगी होती। तो सुबह आपको जो खराब दिख रहा था मिड कैप इंडेक्स, जिससे लोगों का मूड खराब हुआ, और स्मॉल कैप भी लोगों को लगा कि अच्छा आज इंडेक्स कम घट रहा है या घटने शुरू हुआ, मिड कैप तो और मरनी है, उस चक्कर में लोगों की बिकवाली हुई। ये नहीं समझ में आया कि मिड कैप इंडेक्स में थोड़े ही शेयर हैं जो कमज़ोर ज़्यादा है, ज़्यादा शेयर कमजोर, थोड़ी शेयर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, इसलिए इंडेक्स दब गया।
हम्म
सो I think अब जैसे जैसे वो समझ में आ रही है, मिड कैप इंडेक्स में भी थोड़ी रिकवरी आ रही है। तो गुरुवार को भी आपका स्मॉल और मिड कैप शेयर थोड़े बेहतर थे, हरे निशान में बंद हुए, मुझे लगता है आज भी बंद होने चाहिए। अब आज के लिए क्या खास है, पहली चीज़ तो ये कि मजबूती की लीडरशिप आपको Bank Nifty से ही मिलेगी, ये ध्यान में रखिए, नंबर वन। नंबर टू, आज तेईस सात सौ, तेईस छः सौ पचहत्तर होता है, मैंने तेईस सात सौ रखा, तेईस सात सौ के ऊपर निफ्टी बंद होगा तो ये खतरे से खाली, जो लगता नहीं है अभी की सिचुएशन से मुश्किल लगता है कि आपको तेईस छः सौ पचहत्तर के ऊपर की क्लोजिंग मिलेगी। देखो पहला जो आपका लिटमस टेस्ट है मजबूती दिखाने का, वो नेहा ये कि आप पिछले दिन के हाई के ऊपर बंद होते कि नहीं। पिछले दिन गुरुवार का हाई था आपका निफ्टी का तेईस छः सौ पचहत्तर, पच्चीस पॉइंट का आप और क्वेश्चन रख ले तेईस सात सौ। Bank Nifty का पिछले दिन का हाई था पचास पाँच सौ इकसठ, पचास छः सौ मान ले, उसके ऊपर तो कम से कम पहला बंद हो तो आप ये लगे कि हाँ पहली बार, मतलब है ना, और मुझे लगता नहीं कि पिछले कितने दिनों में, महीने भर में तो हम पिछले डे के हाई के ऊपर बंद नहीं हुए, महीना भर हो गया। सो I think ये सबसे पहले ज़रूरी है। <clears throat> कमज़ोर और कितना हो सकते हैं जो अभी भी हम हैं, निफ्टी तेईस पाँच सौ के नीचे बंद होगा तो भी कमजोरी के संकेत आएंगे, लेकिन अगर तेईस तीन सौ पचास के नीचे बंद हुआ तो कमजोरी के संकेत बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। Bank Nifty उनचास हज़ार नौ सौ के नीचे बंद होता है तो कमजोरी बढ़ेगी। तो Bank Nifty तो खतरे से बाहर दिखता है अभी। निफ्टी अभी भी मतलब ऐसा लग रहा है कि न तेईस तीन सौ पचास के नीचे बंद होगा न तेईस छः सौ के ऊपर, लेकिन तेईस पाँच सौ के भी नीचे बंद होता है तो अच्छा संकेत तो नहीं है। तो निफ्टी में अभी तक मेरे को मजबूती का कोई संकेत अभी तक नहीं मिला है,
तो अभी छोड़ दें क्या?
छूटा हुआ ही है। <laughs> खाली Bank Nifty और स्मॉल कैप मिड कैप थोड़े बेहतर कर रहे हैं, तो मजबूती वहीं से आ रही है।
ठीक है,
निफ्टी ने अभी तक संकेत नहीं दिए।
ओके,
इसके अलावा अच्छी बात है कि लोअर लेवल पे आज सपोर्ट है, मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में सपोर्ट है, मेटल ऑटो आपके लिए अच्छे चल रहे हैं, बाकी तो गैस इन शेयर हैं जिन्होंने मिड कैप इंडेक्स को कमज़ोर करके रखा है। आप।
ऑलराइट, चलिए तो Bank Nifty पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं and of course broader markets, इनका पूरा पूरा सपोर्ट है, अपार्ट फ्रॉम the fact कि बहुत सारे ऐसे इंडेक्स हैं और शेयर हैं जो आज अच्छा प्रदर्शन दिखा रहे हैं, लेकिन।